Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Apple cider vinegar की रेसिपी, जो कि घर पर हम बनाएंगे। बहुत ही सिंपल स्टेप्स हैं जिनसे आप बहुत ही अच्छा ऑर्गेनिक Apple cider vinegar घर पर बना सकते हैं। Apple cider vinegar के क्या बेनिफिट हैं वो ऑलरेडी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ एक वीडियो के थ्रू, जिसे आपने काफ़ी पसंद किया है। Apple cider vinegar हमारी स्किन के लिए, हेयर के लिए, साथ ही ओवरऑल हेल्थ के लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहता है। Weight loss में तो ये काफ़ी अच्छा काम करता है। तो अगर हम अपने लिए खुद का ऑर्गेनिक Apple cider vinegar घर पर बना पाएँ तो अपना काफ़ी सारा पैसा बचा सकते हैं, क्योंकि जो organic apple cider vinegar market में मिलते हैं वो काफ़ी कॉस्टली मिलते हैं। तो आज की जो रेसिपी है वो काफ़ी क्विक है और आप इसे बहुत सिंपल से स्टेप के साथ घर पर बना सकते हैं और बनकर भी ये काफ़ी अच्छा आता है। मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा ओवरऑल जो Apple cider vinegar मैंने घर पर बनाया है, तो वही रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। इसका वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपके साथ एक सिंपल सी इन्फॉर्मेशन शेयर करने जा रही हूँ। अगर आपके बच्चे तीन से पंद्रह साल के एज ग्रुप के हैं तो मे बी आपके लिए हेल्पफुल हो सकती है। मैं बात करने वाली हूँ येलो क्लासेस के बारे में। येलो क्लासेस इंडिया का एक biggest live and interactive hobby platform है, जहां पर तीन से पंद्रह साल की एज ग्रुप के बच्चों के लिए हॉबी क्लासेस हैं। यहाँ पर आप डांस सीख सकते हैं, म्यूजिक सीख सकते हैं, साथ ही अगर आप कुकिंग में इंटरेस्टेड है, योगा में इंटरेस्टेड हैं, तो ये सारी हॉबी क्लासेस आप यहाँ पर कर सकते हैं। हॉबी क्लासेस ही नहीं, इंग्लिश, मैथ्स, साथ ही जीके में भी आप अपने स्किल को इम्प्रूव कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात, यहाँ पर जो भी हॉबी क्लासेस या जो भी क्लासेस यहाँ पर आप लेंगे वो फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगी, कम्प्लीटली फ्री है। जस्ट आपको ये ऐप डाउनलोड करना है और उसके बाद यहाँ पर जितनी भी हॉबी क्लासेस हैं, जो भी आपके इंटरेस्ट में है, वो आप इसमें कर सकते हैं। येलो क्लासेस पर एवरी मंथ बीस लाख से भी ज़्यादा बच्चे इनरोल करते हैं डिफरेंट हॉबी क्लासेस में, क्योंकि इनकी जो क्लासेस हैं वो डिज़ाइन की गई हैं प्रोफेशनल एंड एक्सपर्ट मेंटोर द्वारा। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे सेलिब्रिटी मेंटोर्स भी मिल जाएंगे, जैसे सान रिपुदमन हांडा, ये आपको वहाँ पर क्लासेस देते हैं। डिफरेंट हॉबी क्लासेस के साथ साथ आप यहाँ पर एक्साइटिंग प्राइजेस भी जीत सकते हैं, जैसे PlayStation, iPad, Amazon voucher. अगर आप मार्च मंथ में रजिस्टर करते हैं तो मार्च मंथ में आप आईपैड जीतने के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। जो भी प्रोसेस है उसके लिए मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी, आप लिंक पर क्लिक करेंगे, इसे डाउनलोड करेंगे तो आपको सारा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप वहां पर मिल जाएगा और आप एलिजिबल हो जाते हैं प्राइज जीतने के लिए भी। तो यहाँ पर आप क्लासेस तो फ्री कर ही सकते हैं, साथ ही एक्साइटिंग प्राइजेस भी जीत सकते हैं। तो आप इसको चेकआउट ज़रूर करें। तो चलिए बढ़ते हैं रेसिपी की तरफ।
ACV यानी कि Apple cider vinegar घर पर बनाना बहुत ही आसान है और जो मैं मेथड आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो क्विक मेथड है। इसमें आपका टाइम भी काफ़ी कम लगने वाला है और ये क्विक वर्जन है Apple cider vinegar का, तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं घर पर और बहुत अच्छा बनता है। इसके लिए यहाँ पर मैंने लगभग हाफ के जी एप्पल लिए हैं, जिनको एप्पल कटर की हेल्प से मैं इस तरह से स्लाइस कर रही हूँ। यहाँ पर हमें कट करते हुए ये ध्यान रखना है कि इसका बीज वाला पार्ट साथ ही अपर और लोअर पार्ट जो उसका होता है वो इसमें नहीं आना चाहिए, हमें इसकी क्लीन स्लाइसेस चाहिए। तो इस तरह से एप्पल कटर की हेल्प से ये स्लाइसेस बहुत ही आसानी से हो जाती हैं। तो इस तरह से देखिए मैं ये कट कर रही हूँ। इसी तरह से सारे एप्पल कट कर लेंगे और जिस भी वैरायटी का एप्पल आप ले रहे हैं उसी पर आपके Apple cider vinegar की क्वालिटी डिपेंड करती है, तो ये आप ध्यान रखें। तो जिस तरह का भी एप्पल आपके पास हो उसी तरह का फिर Apple cider vinegar बनेगा। तो यहाँ पर मेरे पास इस टाइम जो मार्केट में एप्पल आ रहा है वही है, तो वो मैंने एक ग्लास जार में फिल कर ली है सारी स्लाइस। इसमें जाएगा शुगर, तो मैंने यहाँ पर ब्राउन शुगर यूज़ किया है, आप नॉर्मल शुगर भी यूज़ कर सकते हैं। थ्री स्पून ये शुगर है, इसमें हाफ के जी में गया है। इसके बाद इसमें मैंने प्लेन वाटर, आरओ वाला पानी है, वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और ये देखिए इसको इतना फिल किया है कि ये सारे एप्पल इस तरह से डूब जाएं। और इसको मिक्स करने के लिए वुडन स्पैचुला का यूज़ करें, क्योंकि एक नेचुरल प्रोसेस है, तो इसमें आप किसी भी तरह का मेटल वगैरह यूज़ नहीं करें। अब इसको इस तरह से बंद कर देंगे। यहाँ पर इस तरह से नॉर्मल Apple cider vinegar बनाने के लिए आपको लगभग दो से तीन महीने का टाइम लगेगा, बट हमारे पास ऑलरेडी Apple cider vinegar है जो बाग ब्रांड का है और ये नेचुरल है, तो इसको मैं एज अ स्टार्टर इसमें ऐड कर रही हूँ। तो मैंने दो से तीन स्पून इसमें डाल दिया है ये Apple cider vinegar. इससे क्या होगा, ये जो प्रोसेस है ये थोड़ा सा फास्ट हो जाएगा। बस इस तरह से इसको मिक्स करके किसी डार्क प्लेस पर आप रख दें और इसको आप एवरी डे मिक्स करें। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं टेम्परेचर काफ़ी ठंडा है, इस टाइम पे स्नोफॉल हुआ है, तो इस टाइम पर भी इसमें काफ़ी अच्छा fermentation हुआ है। तो मैंने इसको हर दिन खोला है, बट आपको मैं दिखा रही हूँ थर्ड डे की क्लिप, जिसमें आप देख सकते हैं कि इसमें नीचे fermentation होना शुरू हो गया है। इसमें बबल जो फॉर्म हुए हैं इससे पता चलता है कि इसमें fermentation का प्रोसेस शुरू हो चुका है। तो इस तरह से ये fermentation के थ्रू ये सारे एप्पल सॉफ्ट हो जाएंगे, एकदम गल जाएंगे इसमें। तो ये थर्ड डे ही काफ़ी अच्छा इसमें fermentation हुआ है और ये इस तरह का जो रिज़ल्ट हमें मिला है वो Apple cider vinegar जो हमने एज ए स्टार्टर्स में ऐड किया है उसकी वजह से। अगर नॉर्मल ये प्रोसेस रहता तो इतना आपको लगभग पंद्रह दिन के बाद मिलता है, क्योंकि थोड़ा सा स्लो प्रोसेस है और इसमें टेम्परेचर का भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल रहता है। अगर ठंडे में हम कर रहे हैं तो टाइम ज़्यादा लगने वाला है। तो अभी ये सर्दियों के टाइम पे जब मैंने इसे स्टार्ट किया था उस टाइम पे टेम्परेचर काफ़ी डाउन था, फिर भी ये थर्ड डे काफ़ी अच्छा हो गया है। तो बस इसको इस तरह से हर बार आप मिक्स कर दें। और यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने जार में ऊपर जो जगह छोड़ी है वो इसीलिए कि इसमें एकदम गैस जो फॉर्म होती है वो इसको ब्रेक ना कर दे, तो इस तरह से इसमें स्पेस रहता है तो थोड़ा सा टाइम आपको मिल जाता है। बस आप इसको हर दिन इसी तरह से खोलें और मिक्स करें, फिर रख दें। अभी ये जो क्लिप मैं आपको दिखा रही हूँ सिक्स डे की है। एप्पल आप देख सकते हैं बिल्कुल ब्राउन हो चुके हैं और अच्छे से गल चुके हैं। सारा जो एक्सट्रैक्ट है उसका पानी में आ चुका है और आपने कैप में देखा इसमें बबल्स भी आने शुरू हो गए हैं। एक जो एयर होती है वो इसमें आपको दिखाई पड़ेगी, तो आप बहुत सारे चेंजेस इसमें होते हुए देखेंगे। तो इस तरह से अगेन इसको फिर से मैंने मिक्स कर दिया है।
और फिर से इसको मिक्स करके लिड को कवर करके आप फिर से इसको डार्क प्लेस पर रख दें। तो इसी तरह से ये प्रोसेस होता है, एक दिन छोड़ के एक दिन कर सकते हैं आप या रोज़ के रोज़ इसको इस तरह से कर सकते हैं। तो मैंने लगभग इसको 15 डे इसी तरह से रोज़ निकाला, मिक्स किया और अगेन इसको रख दिया और इसमें कुछ नहीं करना है। अब मैं आपको दिखा रही हूँ 15 डे की ये क्लिप। 15 डे पर ये ऑलमोस्ट फर्मेंट हो चुका है, आप देख सकते हैं सारा पल्प ऊपर है और जो इसका VINEGAR बना है वो नीचे है। तो अब नेक्स्ट प्रोसेस में मैं इसको मिक्स कर दूंगी और अभी मैंने इसको इस तरह से मिक्स किया और आप इसको टेस्ट भी कर सकते हैं। इसका खट्टा सा टेस्ट हो जाएगा क्योंकि जब आपने इसको मिक्स किया था तब एप्पल का मीठा सा टेस्ट रहता है, साथ इसमें शुगर थी तो ये मीठा ही टेस्ट करेगा। बट जब इस तरह से ये fermentation हो जाएगा तो ये बहुत ही ज़्यादा खट्टा हो जाता है। तो इस तरह से मैंने इसको हल्का सा टेस्ट किया तो ये काफ़ी खट्टा था। तो अब मैं इस स्टेज पर इसको छान रही हूँ। नॉर्मल अगर आप इसमें स्टार्टर नहीं यूज़ करते हैं तो इसको बनने में लगभग तीन महीने का टाइम लगता है। तो अभी 15 डेज़ पर ये हमारा लिक्विड बनकर रेडी है, इसको आप यूज़ कर सकते हैं। बट मैं इसको छानने के बाद अगेन फिर fermentation के लिए रखूँगी। तो ये देखिए इस तरह से ये जो हमारे पास लिक्विड आ गया है ये अभी आपको काफ़ी डार्क लग रहा है। धीरे धीरे जब इसमें और fermentation प्रोसेस होगा तो ये काफ़ी क्लीन होता चला जाएगा। तो ये देखिए इस तरह से आपको ये क्लिप दिखा रही हूँ मैं, बीसवां दिन है और ये काफ़ी अच्छा VINEGAR बनकर रेडी हो गया है और काफ़ी इसमें बबल भी हैं। तो इसमें जब आप देखेंगे लास्ट में तो इसमें फिज़ क्रिएट होना शुरू हो जाता है। यहाँ पर जब भी मैं इसको हल्का सा मिक्स करूँगी तो उसके ऊपर झाग आना शुरू हो गया है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कितना अच्छा इसमें fermentation प्रोसेस हुआ है। तो इस तरह से ये हमारा apple cider vinegar almost done है, बना, बन गया है ये। आप इसको यूज़ कर सकते हैं, बट इसको अभी आप जितना लंबा रखेंगे उतना अच्छा इसमें प्रोसेस होगा और ये और भी ज़्यादा क्लियर होता जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आफ्टर वन मंथ ये लिक्विड कितना क्लीन ऊपर आ गया है, ये देखिए। और नीचे ये क्लाउडी जो पार्ट है यही होती है ओरिजिनल apple cider vinegar की पहचान, जो कि रियल मदर से बना होता है, यानी कि वो ऑर्गेनिक है। तो इसको हम इस तरह से, अगर आपको ये क्लीन चाहिए तो आप इसको इस तरह से छान सकते हैं और इसको स्टोर करके रख सकते हैं। अदरवाइज़ आप मदर के साथ में भी रखेंगे तो ये सालों साल कहीं भी ख़राब नहीं होता है। इसको आप एज it is use कर सकते हैं। बट मैं आपको दिखाने के लिए इसको छान रही हूँ और इसको एक बॉटल में, अलग-अलग दो बॉटल में रख दूँगी ताकि एक में ये मदर के साथ रहे और एकदम ये एक में क्लीन। तो आप देख सकते हैं कितना क्लीन ये हमारा apple cider vinegar बनकर रेडी हुआ है घर पर। और आपने जैसे देखा कि जो हम बाग ब्रांड का लेते हैं उसका प्राइस काफ़ी महंगा ये आता है। ये जो बॉटल मेरे पास है ये लगभग सात सौ आठ सौ रुपये की हमें ऑनलाइन मिलती है और उससे भी काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में ये हाफ़ के जी में मेरा apple cider vinegar बनकर रेडी हो गया है। तो आप भी ये सिंपल सा मेथड यूज़ करके इस तरह से घर पर apple cider vinegar बना सकते हैं। और इसके फ़ायदे के बारे में मैंने एक प्रॉपर वीडियो आपके साथ शेयर किया हुआ है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो काफ़ी हेल्थ बेनिफिट हैं apple cider vinegar के, आप इसे चेकआउट कर सकते हैं और इसके फ़ायदे ले सकते हैं।
अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे आने वाली छुट्टियों में कुछ हॉबी क्लासेस ज्वाइन करें, वो भी फ्री में, तो डाउनलोड लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ा हुआ है, आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। हॉबी क्लासेस के साथ साथ आप काफ़ी सारे एक्साइटिंग प्राइजेस भी जीत सकते हैं, तो एक बार चेकआउट ज़रूर करें। तो मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching.